Sound hashira जो कि फ्लैशिएस्ट हाशिरा होने के साथ साथ लकीस्ट हाशिरा भी है पूरे demon slayer कॉप्स का। और कोई भी मुझसे ये नहीं पूछेगा कि लकीस्ट क्यों है ये बंदा, भाई तीन पत्नियां हैं उसकी, वो भी टू डी, और हम लोग केवल एनिमे वाइफों के सपने देखते रह जाते हैं। बाकी इंटेलिजेंट भी बहुत है एक शिनोबी होने की वजह से। और नारुतो के फैन इससे पहले दत्ते बायो करें, उनको बता दूं कि शिनोबी केवल नारुतो में नहीं है, ये एक जापानीज टर्म है जो कि निंजास के लिए यूज़ किया जाता है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
अच्छा चलो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं कहानी उजुई तेंगेन की, the loss, the choice and the intelligence. तो उजुई तेंगेन खुद को गॉड ऑफ फेस्टिवल्स बुलाता है और इसका नाम उजुई तेंगेन एक जापानीज गॉड अमानोजुमे से इंस्पायर्ड है, जो कि खुद जापानीज गॉड ऑफ एंटरटेनमेंट है। उजुई जिसका मतलब बैकबोन है, which also refers कि कैसे उजुई के अपने क्लैंस के ज़्यादातर मेंबर्स के मरने के बाद वही अपने क्लैन के लिए एक बैकबोन टाइप है। और उजुई तेंगेन को अपने क्लैन से उतना प्यार नहीं है, प्यार तो छोड़ो, उजुई तेंगेन अपने परिवार से नफरत करता है और वो अपने परिवार से इतनी नफरत करता है कि कभी कभी वो सोचता है कि वो अपने पूरे शिनोबी क्लैन को जान से मार देगा और उसकी फीलिंग्स बीच में आ जाती हैं। पर अपने ही परिवार से इतनी नफरत क्यों? इसका जवाब उजुई की बैक स्टोरी में छुपा है। तो उजुई के टोटल नौ सिबलिंग्स होते हैं उजुई को मिला के, जिसमें से तीन सिबलिंग्स बचपन में ही मर जाते हैं अपने पिता की कठोर ट्रेनिंग की वजह से, और बाकी के छह सिबलिंग्स की आंखों पर पट्टी बांध के उनके पिता सारे भाइयों के आपस में बैटल करवाते हैं। पर जब तक उजुई को पता चलता है कि जिनको वो मार रहा है वो और कोई नहीं बल्कि उसके खुद के भाई हैं, तब तक बहुत देर हो गई होती है, क्योंकि उसके सारे भाइयों की मौत हो गई होती है एक्सेप्ट वन। तो उजुई का भाई जो जिंदा बचा होता है वो अपनी पूरी ज़िंदगी उसी शिनोबी क्लैन में बिताता है, पर उजुई खुद को इस सब के लिए दोष देता है और इस बैटल के बाद अपने क्लैन के ब्रूटल रूल्स की वजह से उजुई अपने क्लैन को छोड़ देता है और अपनी तीनों वाइफ्स के साथ विलेज से चला जाता है। और फिर उसे मास्टर कगाया मिलते हैं जो कि उजुई को आसरा देते हैं, और अपनी शिनोबी ट्रेनिंग की वजह से उजुई तेंगेन एक बहुत पावरफुल हाशिरा बनता है। और उजुई की साउंड ब्रीथिंग डेरिवेटिव है थंडर ब्रीथिंग का, which means कि मास्टर जिगरो ने ही tengen uzui को ट्रेन किया होगा एक टाइम पे। पर सवाल आता है सारे सिंगल हाशिराज में tengen uzui को तीन वाइफ्स कैसे मिली? तो उजुई के शिनोबी क्लैन में एक प्रथा है, या फिर बोले तो रिचुअल फॉलो किया जाता है पॉलीगिनी, जिसमें जैसे ही शिनोबी क्लैन का लड़का पंद्रह साल का होता है उसकी शादी करा दी जाती है तीन डिफरेंट शिनोबी क्लैन की लड़कियों से, और उन तीनों की ज़िंदगी का कोई और पर्पस नहीं होता apart from serving their master and producing offsprings. पर tengen uzui एक काइंड हार्टेड होने की वजह से इन रूल्स के खिलाफ था और अपनी तीनों वाइफ्स को हमेशा कहता था कि तुम तीनों को सबसे पहले अपनी ज़िंदगी को मायने देने होंगे, फिर अपने अराउंड लोगों की ज़िंदगी को, और सबसे आखिरी में आती है मेरी ज़िंदगी। Which shows कि tengen uzui एक ख़राब इन्वायरमेंट में बड़ा होने के बाद भी कितना मैच्योर था। अब बात करते हैं कि आखिर tengen uzui है कितना पावरफुल, क्योंकि इसकी कोई इज्जत नहीं करता। तो मैं आपको बता दूं कि उजुई सेकेंड स्ट्रॉन्गेस्ट हाशिरा है पूरे demon slayer कॉप्स में फिजिकली, क्योंकि एक आर्म रेसलिंग बैटल होती है सारे हाशिरास के बीच में, जिसमें उजुई सबको हरा देता है एक्सेप्ट गियोमी हिमेजिमा। और जब उजुई सबसे पहली बार demon slayer कॉप्स में आया था तो वो गियोमी को देख के शॉक हो जाता है, क्योंकि उसने पहली बार अपने से भी बड़ा कोई इंसान देखा था। इसके अलावा उजुई की स्पीड सारे हाशिरास में सबसे ज़्यादा है, उसके हियरिंग सेंसेस भी बहुत तेज़ हैं जस्ट लाइक जेंसू, क्योंकि दोनों ने थंडर ब्रीथिंग ही सीखी थी, बस उजुई ने अपना डेरिवेटिव बना लिया। उजुई के पास एको लोकेशन भी है जस्ट लाइक डेयर डेविल। उजुई ने इस सीन में केवल वाइब्रेशन को सुन के पता लगा लिया था कि पूरी बिल्डिंग में कितने लोग हैं।
बाकी अपनी शिनोबी ट्रेनिंग की वजह से उजुई के रिफ्लेक्सेस बहुत तेज़ हैं और उजुई अपने साथ ये मिनी बॉम्ब्स भी रखता है जो कि डीमंस को अनकॉन्शियस कर देते हैं। बाकी उसके पास कुनाई नाइफ्स भी हैं just like ninja wisteria poison से भरे हुए, तो वो भी डीमंस को मारने के लिए बहुत हेल्पफुल टूल हैं। इसके अलावा अच्छे सेंसेस होने की वजह से उजुई ने अपना म्यूजिकल स्कोर भी बनाया था, जिसकी हेल्प से वो एनिमीज़ के अटैक को एक म्यूजिक शीट की तरह पढ़ सकता है और उसका अगला अटैक प्लस ब्लाइंड स्पॉट्स भी पता लगा सकता है। और इसी टेक्निक से वो ग्यूटारो को भी पकड़ता है कि तांजीरो एक फाइनल अटैक से अपर मून सिक्स को ख़त्म करे, क्योंकि उजुई tengen अपनी एक आंख और अपना एक हाथ खोने की वजह से ऐसा खुद नहीं कर सकता था। बाकी tengen को जो चीज़ बेस्ट बनाती है वो है उसका कंट्रोल ओवर हिज मसल्स, मतलब कि बंदे के अंदर बैटल के स्टार्ट में पॉइजन गया था जो कि धीरे धीरे उसकी पूरी बॉडी में स्प्रेड ही हो रहा था, पर वो लड़ता रहा और उस पॉइजन को अपने हार्ट तक नहीं पहुंचने दिया उसने। पर उजुई स्ट्रॉन्गेस्ट हाशिरा की लिस्ट में इतना पीछे केवल अपनी स्वॉर्ड्समैनशिप की वजह से आता है, क्योंकि उजुई ने अपनी मोस्ट ऑफ द लाइफ एक शिनोबी जैसी बिताई है और मेरे हिसाब से ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उसे पीछे रखती है। और उजुई tengen जितना पावरफुल हाशिरा है वो केवल अपनी शिनोबी ट्रेनिंग की वजह से है। और पूरे demon slayer यूनिवर्स में केवल इनोसुके और उजुई ही एग्जिस्ट करते हैं जो कि दो ब्लेड्स यूज़ करते हैं डीमंस को मारने के लिए। और जैसा ये बंदा बाहर से दिखता है उसके बिल्कुल अपोजिट है। सबको इसे देख के ये लगता होगा कि वो बहुत इरिस्पॉन्सिबल और ईगोइस्टिक हाशिरा है, जैसा वो बोलता है तांजीरो, इनोसुके और जेंसु से एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट आर्क के स्टार्टिंग में कि वो एक गॉड है और तुम सब एक ट्रैश हो। पर वहीं पे जब वो अपर मून के सामने खड़ा होता है तो वो तीनों को बचाने के लिए अपनी जान भी दे देता और वो बोलता भी है कि ये तीनों में बेस्ट सुगुकू हैं, तो तुम जैसे डीमंस को हम आसानी से हरा देंगे। और इस वक्त जैसी कंडीशंस थी, अगर उजुई अपने वर्ड से तीनों को एनकरेज ना करता तो वो पहले हार जाते हैं, क्योंकि किसी महान पुरुष ने कहा है you win way before in your mind than in reality, which means कि अगर तुम्हें जीतना है तो अपना माइंडसेट स्ट्रांग रखो। और केवल इसी वजह से tengen uzui जीतता है यूटारो और डाकी के खिलाफ। पर अपनी ज़िंदगी भर उजुई अपने भाइयों की मौत को लेकर खुद को ही जिम्मेदार मानता आया है और कई बार ऐसा कहता है कि मुझे नर्क में जाना चाहिए, जिसको सुन के माकी उस पर गुस्साती है, हिनात्सुरा रोने लगती है और सूमा उसे काट भी लेती है, जो कि उसकी तीनों वाइफ्स का नेचर दिखाता है। उजुई tengen रेनगोकू को एक आइडल की तरह देखता है। इसके अलावा उजुई अकेला ऐसा हाशिरा है जो कि डिसेबल होने की वजह से रिटायर हुआ है, अपार्ट फ्रॉम मास्टर जिगरो। उनकी भी एक टांग नहीं थी, अगर आपने नोटिस किया हो तो। और इगरू कहता भी है कि मैं अलाउ नहीं करता तुम रिटायर हो, पर उजुई ने शायद ये वाला ऐड देखा होगा,
ऐसे हालात में बेहतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले।
तभी वो डैमेज होने के बाद रिटायर हो जाता है। पर हमें उजुई फिर से ट्रेनिंग आर्क में दिखता है, जहाँ पे वो सबकी स्पीड और स्टेमिना वाली बेसिक ट्रेनिंग करवाता है। इसके बाद हम उजुई tengen को एक हिडन लोकेशन पे सेंजुरू रेनगोकू उरोकोडाकी के साथ देखते हैं नेजुको की रक्षा करते हुए। फिर जब सारे demon slayer मॉडर्न एरा में री इनकारनेट होते हैं तो उजुई tengen एक फ्लैशी स्पोर्ट्स पर्सन होता है। तो इसी के साथ खत्म होती है कहानी Uzui the second physically strongest Hashira Tengen की। आप वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो में मैंने ऐसा सच कुछ फैक्ट्स नहीं रखे हैं अपनी बाकी की वीडियोस की तरह, पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगली वीडियो किस हाशिरा पे चाहिए बताना ज़रूर। इसके अलावा अगर थंडर हाशिरा की ओरिजिन देखनी हो तो ये वीडियो देखो और फर्स्ट स्ट्रॉन्गेस्ट हाशिरा की ओरिजिन देखनी हो तो उसके बगल वाली। बाकी this is heroes Chad signing off.